फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए दो अलग अलग तरीक़ों से बनने वाले बहुत ही स्वादिष्ट और दानेदार जो rava laddu है ना, sooji ke laddu, इनकी रेसिपी लेकर आई हूँ। बहुत ही kam ghee में हम इनको बनाकर तैयार करने वाले हैं। sooji ke laddu हैं जो सभी को बहुत टेस्टी लगते हैं। आ, लेकिन जब हम इसको कई बार चाशनी से बनाते हैं ना, तो अगर चाशनी परफेक्ट नहीं बनती तो लड्डुओं का टेक्सचर भी अच्छा नहीं आता। तो आज की इस रेसिपी को बनाने के लिए ना आपको चाशनी बनाने का कोई भी झंझट नहीं करना पड़ेगा। खाने में ये लड्डू बहुत ही टेस्टी बनते हैं और बनाना इनको बिल्कुल आसान है। तो उम्मीद करती हूँ आज की आपको ये दोनों रेसिपीज़ अच्छी लगेंगी। आपको कौन सी वाली रेसिपी ज़्यादा अच्छी लगी आपने मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना है। तो चलिए फिर इनको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जो लड्डू बनाने वाले हैं, इन्हें बनाने के लिए हमने दो चम्मच देसी घी है जो वो पैन में डाल दिया है और घी को पहले ना अच्छी तरह से जो गर्म होने देंगे। जैसे घी गर्म हो जाता तो हम इसमें 20 से 25 डालेंगे किशमिश और 15 से 20 हमने बादाम लिए जिनको रफली चॉप कर लिया, इस तरह से कट कर लिया। तो इनको हमने ना हल्का सा है जो घी में भून लेना है। किशमिश जैसे ही इसमें फूल जाती है और बादाम थोड़े से क्रंची हो जाते हैं तो हम इसको एक अलग बर्तन में निकाल लेंगे। तो अभी हमने ड्राई फ्रूट्स को अलग निकाल लिया है। अब इसी बचे हुए घी में ना जो हमने घी डाला था, इसमें भी और घी नहीं डाला, इसी बचे हुए घी में हम एक कप डालेंगे rava यानी sooji का। बारीक वाली sooji मैंने इसके लिए यूज़ की है। अगर आपके पास जो मोटे वाली rava है वो है ना, तो आपने उसको थोड़ा सा मिक्सर जार में है जो चला लेना है। अब हमने ना sooji को गैस के बिल्कुल कम फ्लेम पे भूनना है। आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है, पूरे प्रोसेस में हम गैस का फ्लेम कम रखेंगे। तो जब हम इसको धीमी आंच पे इस तरह से भूनते हैं ना, तो इसका कलर भी ज़्यादा चेंज नहीं होगा और rava में बिल्कुल कच्चापन भी नहीं रहेगा। तो हमने इसका कलर है जो वो ज़्यादा चेंज भी नहीं होने देना। तो अभी जैसे जैसे हम धीरे धीरे इसको भूनते जाएंगे ना, हल्का से इसका कलर है जो वो पहले से चेंज हो जाएगा। तो अभी इसको भूनते हुए ना मुझे जो सात से आठ मिनट के करीब होने वाले हैं और आपको अभी देखकर पता चल रहा होगा, ये देखिए पहले से हल्का सा कलर है जो इसका चेंज हो चुका है। और rava को ना हमने आठ से दस मिनट के करीब गैस के लो फ्लेम पर है जो भून लिया। तो अभी हम इसको है जो एक अलग बर्तन में निकाल देंगे और इसी सेम पैन में है जो हमने अब दोबारा से थोड़ा सा घी डालना है। तो दो चम्मच घी अभी हमने इसमें दोबारा से डाल दिया है और घी को हल्का है जो गर्म होने देंगे। तो पहले हमने जो rava भुनी थी ना, उसमें भी हमने कोई ज़्यादा घी नहीं ऐड किया था। जैसे ये घी हल्का सा गर्म हो जाएगा फिर हम इसमें डालेंगे mawa. तो ये मैंने इसके लिए एक कप mawa यानी खोया लिया, घर पर बनाया हुआ mawa है। तो हमने इसको पहले ही अच्छी तरह से पकाया हुआ है ना, तो अभी इसको ज़्यादा पकाने में हमें टाइम नहीं लगेगा, बस दो से तीन मिनट के लिए हम इसको हल्का सा भून लेंगे। अगर आप मार्केट से बना हुआ mawa लेकर आते हो ना, तो उसमें थोड़ा कच्चापन है जो वो कच्चा सा टेस्ट रह जाता है, तो आपने उसको ना घी में फिर अच्छी तरह से भून लेना, चार से पाँच मिनट तक उसको भून लेना।
तो अभी ये देखिए mawa को जैसे ही हम घी में इस तरह से भूनना शुरू करेंगे ना, धीरे धीरे जैसे जैसे ये गर्म होता जाएगा, क्योंकि मैंने इसको फ्रिज में स्टोर करके रखा हुआ था, तो ये देखिए इस तरह से इसका बहुत ही क्रीमी सा टेक्सचर हो जाएगा। और जैसे ही इस तरह से मेल्ट सा होना शुरू हो जाता है, फिर हम इसको दो मिनट के लिए गैस के कम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए भून लेंगे। तो mawa को क्योंकि मैंने पहले ही जैसे आपको बताया अच्छी तरह से पकाया हुआ है, तो हमने इसको ज़्यादा टाइम के लिए और नहीं घी में भूनना, बस दो मिनट के लिए इसको भून लिया। और गर्म mawa को ही हमने ना rava में डाल देना, इसको ठंडा बिल्कुल नहीं होने देना, आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है, क्योंकि जब आप गर्म mawa ही rava में मिक्स करते हो ना तो आपको कोई ज़्यादा इसमें घी वगैरह कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती, इससे अपने आप ये जो बाइंडिंग का एक टेक्सचर आ जाता है। तो अभी हमने देखिए mawa को इसमें अच्छी तरह से जो sooji में मिला दिया है। अब हमने जो ड्राई फ्रूट्स रखे हुए थे ना रोस्ट करके भून कर, वो इसमें डाल देंगे और इनको भी अच्छी तरह से मिला देंगे। जैसे मैंने इसमें काजू ऐड नहीं किया, आप चाहें तो इसमें काजू भी है जो वो डाल सकते हैं। तो ड्राई फ्रूट्स मिलाने के बाद अब हम इसमें डालेंगे देसी खांड यानी बूरा, और ये मैंने इसके लिए आधा कप है जो बूरा चीनी ली है। लड्डू बनाने के लिए ख़ास तौर पे इसको यूज़ किया जाता है, लड्डुओं का टेक्सचर इससे बहुत अच्छा आता है, टेस्ट और बढ़ जाता है। तो ये आपको ईज़िली जो किराना स्टोर है ना, जहाँ से भी आप घर का राशन वगैरह लेते हैं वहाँ से मिल जाएगी। तो इसको मिलाने के बाद अब हम इस तरह से देखिए लड्डू बांध लेंगे। इसमें हमें और घी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ी पड़ी। टोटल हमने इसमें जो चार चम्मच देसी घी का यूज़ किया। अगर फिर भी इस टाइम पे आपको बाय चांस मिक्सचर सूखा लगे ना, लड्डू बांधने में प्रॉब्लम लगे, तो आप हल्का सा देसी घी है जो गर्म करके इसमें डाल सकते हैं। तो ये हमने देखिए इस तरह से जो बाकी के लड्डू भी बनाकर तैयार कर लेने हैं। बहुत ही बढ़िया ये वाले जो लड्डू हैं ना sooji और mawa के बनकर तैयार होते हैं। और मैं तोड़कर इनका टेक्सचर दिखा देती हूँ, आपको देखकर पता चल जाएगा कितने ज़्यादा दानेदार ये वाले लड्डू हैं देखिए बनकर तैयार हुए हैं। और mawa से बने हुए इन लड्डुओं को आप जो दो से तीन हफ्ते के लिए स्टोर कर सकते हैं। फ्रिज में आपने इसको एक एयर टाइट कंटेनर में है जो स्टोर करके रखना है। और इसी तरह से हम जो दूसरे लड्डू बनाने वाले हैं ना, ये भी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं और इनका टेक्सचर इतना ज़्यादा सॉफ्ट आता है ना, बिल्कुल नरम मुलायम जो मुंह में घुल जाने वाले लड्डू हैं ना, ये वाले बनकर तैयार होते हैं। तो इन लड्डुओं को बनाने के लिए हमने सबसे पहले एक कप लिए rava यानी sooji, बारीक वाली sooji हमने इसके लिए यूज़ की है। और नाप के लिए ना आपने कोई भी अगर इस तरह का मेजरिंग कप नहीं है तो घर का कोई भी कप या कटोरी नाप के लिए सेट कर लेना, सारा नाप उसी से लेना, तो बहुत ही बढ़िया जो मिठाई है ना वो बनकर तैयार हो जाती है। तो अभी हमने देखी गैस के लो फ्लेम पे इसको लगातार चलाते हुए रोस्ट करना है। इसमें अभी हम कोई भी घी वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करने वाले, बस इसको इसी तरह से ड्राई रोस्ट कर लेंगे। और इसको जब हम इस तरह से देखिए पाँच से सात मिनट के लिए भून लेंगे ना, इसके बाद हल्का सा इसका देखिए कलर चेंज हुआ है। गैस के लो फ्लेम पे जब हम rava को भूनते हैं ना, ज़्यादा इसका कलर चेंज नहीं होता।
अब हम इसमें दो चम्मच डाल देंगे दूध की मलाई। जैसे हम दूध को उबाल कर फ्रिज में रख देते हैं ना, उसके ऊपर जो मलाई आ जाती है, थोड़ी सी मलाई डालने से ही ना इन लड्डुओं का इतना क्रीमी टेक्सचर आ जाता है ना। तो अगर आपके पास घर पर मलाई होती है ना, या आप फ्रेश क्रीम इसमें यूज़ करना चाहते हैं, तो soojike laddu एक बार आप इस तरीके से भी ज़रूर बना कर देखिएगा। मलाई डालने के बाद हमने इसको इसमें अच्छी तरह से मिला देना। गैस का फ्लेम हमने अभी भी पूरे प्रोसेस में लो ही रखना है। और जैसे ही आप इसको मलाई में अच्छी तरह से मिला दोगे ना, ये देखिए एक से दो मिनट के करीब लगते हैं, बहुत ही खिला खिला से इसका टेक्सचर है जो रह जाएगा। अब हमने इसमें डालना है दूध। दूध ये गर्म किया हुआ और रूम टेम्परेचर पे रखा हुआ दूध है। और आपने ना इन स्टेप्स को बहुत ही ध्यान से फॉलो करना है। जैसे हमने इसमें दो से तीन छोटे चम्मच दूध डाल दिया और फिर इसको अच्छी तरह से मिला देंगे जब तक ये पूरी तरह से दूध को सोख नहीं लेता। गैस का फ्लेम आप चाहें ना तो इस टाइम पे बंद भी कर सकते हो, क्योंकि rava ऑलरेडी बहुत ज़्यादा गर्म है, तो अगर आपको लगता है तो आप इस टाइम पे गैस का फ्लेम एक बार बंद कर सकते हैं। जैसे देखिए इसने दूध को पूरी तरह से सोख लिया है। अब हम दोबारा से फिर इसमें तीन छोटे चम्मच दूध है जो डाल रहे हैं। फिर हमने इसको अच्छी तरह से मिलाना है और इसको ऐसे ही चलाते रहना है। आधा से एक मिनट में ही ये देखिए इस तरह से दूध को सोख लेगा। अब अब आप अगर इस चीज़ को देखिए आप ये बोलोगे कि मैं बार बार एक ही चीज़ क्यों बोल रही हूँ, तो ये स्टेप्स फॉलो करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप इस मिठाई को जो लड्डुओं को बनाते हो ना, इनका टेक्सचर बिल्कुल दानेदार और खिला खिला रखना चाहते हो, तो अभी ये देखिए दूध को इसने पूरी तरह से सोख लिया है ना, तो इस तरह से हमने इसको देखिए थोड़ा थोड़ा करके इसमें दूध डालना है। अगर आपने यही वाला दूध एकदम से सारा डाल दिया ना, तो फिर तो इसका पूरा ही टेक्सचर है जो वो बिल्कुल ही अलग हो जाएगा। अभी हमने दो से तीन चम्मच दूध इसमें और डाल दिया। तो जैसे हमने टोटल नौ से दस चम्मच के करीब इसमें दूध डाला। अगर आप यही वाला दूध एक बार सारे का सारा इकट्ठा डालकर देखना, अगर इस तरह से डाल दोगे ना सारा, तो पूरा ही टेक्सचर इन लड्डुओं का चेंज हो जाएगा। तो आपने ये वाली गलती बिल्कुल भी नहीं करनी, दूध इसमें एकदम से बिल्कुल भी नहीं डालना, थोड़ा थोड़ा करके इसमें दूध है जो डालना है। तो अभी ये देखिए मिक्सचर उतना ही खिला खिला सा बना हुआ है और इसी तरह से हमने इस मिक्सचर को, हमारा जो मेन पर्पज़ ही यही है, इसको खिला खिला ही रखना है। तो अभी हमने इसमें थोड़े से बादाम और साथ में जो किशमिश डाल दिया। ड्राई फ्रूट्स आप इसमें जो भी चाहें डाल सकते हैं। जो हरी इलायची है उसका फ्लेवर आपको अच्छा लगता है तो आप पिसी हुई इलायची का पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं। तो अभी हमने ड्राई फ्रूट्स डालने के बाद इसको देखिए दो से तीन मिनट के लिए और इसी तरह से लगातार चलाते रहना। गैस का फ्लेम हमने जैसे ही दूध मिक्स कर दिया था ना, साथ ही साथ मैंने तो लो रखा हुआ था, आपको मैंने जैसे बताया अगर गैस का फ्लेम आप बंद करना चाहते हो तो बाद में आपने इसको तीन से चार मिनट के लिए भून लेना। rava बिल्कुल अच्छी तरह से रोस्ट हो चुकी है, तो हमने इसको एक अलग बर्तन में है जो निकाल लिया है। अभी हम इसको ठंडा नहीं होने देंगे, बस हल्के गर्म मिक्सचर में हम इसमें आधा कप डाल देंगे बूरा चीनी, देसी खांड। मीठा आपको देखिए अगर थोड़ा ज़्यादा पसंद है तो आप इसमें थोड़ा सा ज़्यादा भी कम आ, कर सकते हैं, और अगर आप मीठा कम रखना चाहते हैं तो एक से दो चम्मच कम भी कर सकते हैं। वैसे हमने जितना इसमें मीठा डाला ना, बिल्कुल परफेक्ट लड्डू बनकर तैयार हुए थे, ना ही तो वो ज़्यादा मीठे थे और ना ही उसमें जो फीका सा टेस्ट था वो था।
अब अगर आपको लगे इस टाइम पे मिक्सचर सूखा है तो आपने देखिए हल्का सा, जैसे हमने एक से दो छोटे चम्मच दूध इसमें डाला है ना, थोड़ा सा बिल्कुल दूध डालना है, ज़्यादा दूध बिल्कुल भी नहीं डालना, नहीं तो हमने जैसे शुरू में स्टेप्स फॉलो किए हैं इस टाइम भी अगर आपने ज़्यादा दूध डाल दिया तो टेक्सचर बिल्कुल भी दानेदार नहीं रहेगा। तो मिक्सचर अब बिल्कुल खिला खिला आपने रखना है और इसको इस तरह से देखिए हम लड्डू बांध लेंगे। बहुत ही ईजिली लड्डू हैं जो इस तरह से बाइंड हो रहे हैं। तो ये हमने एक लड्डू बना लिया, इसी तरह से बाकी सारे लड्डू हैं जो वो भी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो rava laddu हैं एक बार आपने इस तरह से भी ज़रूर बनाकर देखने हैं, बहुत ही टेस्टी ये वाले लड्डू हैं जो बनकर तैयार होते हैं। और इन लड्डुओं को ना मैं आपको तोड़कर टेक्सचर दिखाती हूँ, कितने ज़्यादा सॉफ्ट और बिल्कुल खिला खिला से इसका देखिए टेक्सचर आता है इन लड्डुओं का। और इसको आप हफ्ता भर के लिए फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको दोनों रेसिपीज़ अच्छी लगी होंगी। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है और आपने मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना है कि आपको ज़्यादा इसमें से कौन सा वाला जो तरीका है वो अच्छा लगा। जल्दी हम लोग मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें।